श्री गनेशाय नमाहा, नमशकार दोस्तों, ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है, चंद्रमा मन का कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है, वो चंद्रमा की स्तिधी लेकर आती है, और इस वजे से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को दस्वे भाव में रहेंगे, जी हाँ, दस्वे भाव में चंद्रमा का होना आपके लिए अच्छा रहेगा, ये दिन आपके लिए लाबकारी सिद्ध होगा, दस्वा भाव हमारा कर्मक्षेत्र है, ये भाव हमारे कामकाज के क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, जिस वजे से आपको इस समय में अपने कारेक शेत्र में मान प्रतिष्ठा मिलेगी आपको इस समय में धन कमाने के नए रास्ते नए जरीय मिल सकते हैं जो लोग बिजनिस करते हैं उनके लिए ये समय काफी बढ़िया रहेगा आप इस समय में खुल कर निवेश कर सकते हैं निवेश के दिन करने के लिए ये समय काफी अनुकुल है ये दिन पूरी तरह से आप ही के फेवर में रहेगा दिन का पूरा लाब उठाए और अपने जीवन के हर पल का आनन ले इस समय में आपके सहयोगी आपकी मदद करेंगे आपका मन अपने काम में लगेगा अच्छे कामों की आपको अवश्य मिलेगा जो लोग नोकरी ढून रहे है उनके लिए समय शुब है प्रयाज करें आपको अच्छी जावप मिल सकती है कारेक शेतर में चंद्रमा के होने का मतलब ही यही है कि कोई भी खाली नहीं रहेगा सब को काम मिलेगा कर्मों का फल इस समय में मिलता ही ह दस्वे भाव में चंद्रमा 34 स्थान पर दरिश्टी डाल रहे है इस वज़े से आपको सुखों की प्राप्ति भी होगी इस समय में आप भूमिया वहान ले सकते है आपके घर में साथ सजावटका या जरुरत का नया सामान भी इस समय में आ सकता है जो सामान काफी दिनों स लेने की आप सोच रहे थें, वो आप इस दिन ले पाऊगे, इस समय में आपको आपकी माता का सुख भी मिलेगा, इस समय में आपके ससुराल पक्से भी आपको धन्ना भूनी की संभावन रहेगी, जो लोग राजनीती में हैं, उन लोगों को इस समय में खास तOR पर फायदा ह राजनीति के ख्षेत्र में आपको नामव प्रतिष्ठा मिलेगी धन की प्राप्ति भी होगी और राजनीति के ख्षेत्र में आप सफल रहोगे अगर स्टूडन्स की बात करें तो स्टूडन्स के लिए भी ये समय बहतरीन रहेगा पढ़ाई में पूरी तरह से मन लगेगा अपने future के बारे में फैसला लेने के लिए, अपने future की planning करने के लिए ये समय सही है, इस समय में आपकी वानी में मिठास रहेगी, लोग आपसे प्रभावित होगे, इस समय में आप प्रसन न रहोगे, खुश रहोगे, positive सोच से आगे बढ़ोगे, इस समय में आपको पारिवा करने जैसी कोई बात नहीं रहेगी, अपनी सेहत को ठीक रखने के लिए योगा का सहरा लेना हमेशा ठीक रहता है, लेकिन उसमें अपने सांस लेने और छोडने का वत्त, उस पोज के मताबिक सही होना चाहिए, जी हाँ, अपनी सांस लेना या छोडना काफी मायने रखता ह ये दिन आपके लिए आर्थिक सिदी के हिसाब से भी काफी बढ़िया रहेगा, विदिश से धनकामाने के मोके भी इस समय में आपको मिलेंगे, कुल मिलाकर ये दिन बहुत अच्छा जाएगा, बहुत अच्छा साभी दोने वाला है, दोस्तो ये राशी फल चंद्र राश के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है, तो वीडियो आगे जरूर देखे, नमस्कार दोस्तो, व्यक्ती को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक हो जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दर असल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्र करन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है अगर आप कह जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते है कही भी जूते चपल फेक जूते रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तों ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगय पर ने इस पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाएं, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चपलों को उनकी जगए पर कुछ इस तरह से रखे, कวँ देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखें साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जीन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा negative effect डालती है यिसलिए हमारे घर के उपर का जो भी area है वो पूरी तरह से साप सुत्रा रखे जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पास सकते हैं उतना नहीं पास सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्यूकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिड़शेडा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल श इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साब सुत्रा रखे कम से गम एक महीने में अपने घर के हर कोने की साब सपाई जरूर करे दोस्तों मुख्यद्वार भ और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे तूटी फूटी जो भगवान की मु भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे ते उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से करेंज में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हां इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह के घटनाए गटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद